तो हाल ही में ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिलीज किया गया, जो सच में चिंता करने लायक है और इसके बारे में पूरी बात हम आपको बताते हैं।
तो नमस्कार, जय हिंद। चलिए समझते हैं अन्न और अन्नपूर्णा की अहमियत।
सबसे पहले समझते हैं कि GHI global hunger index kya hai।
इसमें देशों को भूख और कुपोषण के आधार पर रैंकिंग दिया जाता है। इसमें भारत का स्थान सच में चिंताजनक है।
इस इंडेक्स में 2020 में 107 देश थे और भारत 94 स्थान पर था और अभी 2021 में 116 देश है और भारत 101वें स्थान पर है।
ये कोई मामूली बात नहीं है। विश्व गुरु बनना चाहने वाला देश अपने नागरिकों की भूख नहीं मिटा पा रहा है, तो ये बात चिंता करने लायक नहीं है तो और क्या है।
इसमें पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार तक हमसे आगे है और देश की कुल आबादी के 15% से ज़्यादा लोग कुपोषित हैं और देश के बच्चों में भारी मात्रा में कुपोषण है।
और तो और विश्व के 81 करोड़ लोग भूखे पेट सोते हैं, जिसमें 60% यानी लगभग 49 करोड़ महिलाएं हैं।
15 से 49 साल की महिलाओं में 51% से ज़्यादा महिलाओं को खून की कमी है।
जिस देश में महिलाओं को अन्नपूर्णा माना जाता है, आज उसकी ही हम अन्नपूर्ति नहीं कर पा रहे हैं। ये बात चिंताजनक नहीं है, बल्कि ये शर्मनाक बात है।
इसका कारण और निवारण जानते हैं, चलिए। पहला कारण है महिलाओं की कम उम्र में शादी। लड़कियां 21 की भी नहीं होती है और उनकी शादी हो जाती है और 25 की होते तक तो 3 बच्चे भी हो जाते हैं।
बार बार प्रेग्नेंट होने से शरीर में आयरन और कैल्शियम जैसे मिनरल्स की कमी हो जाती है। देखिए, हम समझते हैं कि कभी कभी परिस्थितियों के कारण कम उम्र में शादी हो जाती है, पर आप अपनी हेल्थ को देखो और अच्छी प्लानिंग के साथ बेबी कंसीव करो।
और हाँ, बच्चे दो ही अच्छे, इस बात के अर्थ को समझो।
दूसरा, औरतों को सभी के खाने के बाद खाना खाना चाहिए। ये इतनी फालतू बात है ना कि जो इस सिद्धांत को दिया होगा वो पूरा मंद बुद्धि होगा, और जो ये मानते हैं वो पूरे बैल बुद्धि हैं।
और एक अच्छे मर्द की तरह और एक अच्छे परिवार की तरह सभी साथ बैठकर खाना खाओ।
अरे दो निवाला कम खाओ, पर किसी और को तो भूखा मत सोने दो। भैया हम तो सब साथ में खाना खाते हैं ना के।
हाँ, और क्या। तीसरा कि देश में खाना बहुत है पर वेस्ट ज़्यादा होता है, तो खाना बर्बाद नहीं करना है, जितनी ज़रूरत है उतना ही खरीदना है।
पैसों के रौब में ज़रूरत से ज़्यादा खरीद कर हीरो नहीं बनना है, वरना किस्मत का क्या भरोसा, कभी भी पलट जाए। और हाँ, राजा से रंक बनते देर नहीं लगता।
तो इस बार GHI report से सीखो और खाना बर्बाद करना बंद करो। और हाँ, हो सके तो कभी कभार किसी गरीब का पेट भी भर दिया करो।
मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही किसी खास टॉपिक में बात करते हुए। तब तक A&K channel को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सभी के साथ शेयर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद, वंदे मातरम।